सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को रोज नए वीडियो पाने के लिए। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज शर्मा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा। और मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जैसा आप सब जानते ही होंगे कि YouTube जो है उन्होंने अपने न्यू मोनेटाइजेशन रूल्स निकाले हैं और उन रूल्स के तहत 20 फरवरी से पहले जिस YouTube चैनल पे 4000 घंटे का वॉच टाइम, यानी जिस चैनल को 4000 घंटे नहीं देखा गया है और जिनके 1000 से कम सब्सक्राइब सब्सक्राइबर्स हैं, उन सभी चैनल्स को YouTube बंद करने की तैयारी में है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो है आप पूरा देखिए, बीच में स्किप ना करें और बीच में एग्जिट ना करें, जिससे मेरा जो चैनल है उसको भी चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम मिल सके। और अभी तक भी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको आप सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे एक हज़ार सब्सक्राइबर हो सकें, जिससे मेरा चैनल है वो आगे भी कंटिन्यू हो सके। तो इसी आशा के साथ मैं आज का वीडियो है वो स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हमें हमारे फ़ोन का जो प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर में चलना है और प्ले स्टोर पे क्लिक करना है। प्ले स्टोर में जब हम जाएंगे तो हमें यहाँ पे एक ऐप सर्च करना है। देखिए, आप ऊपर ऊपर देख रहे हैं, मैंने सर्च किया हुआ है Hidden Camera, तो इस इस पर हमें टैप करना है। उसके बाद में देखिए, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये तीन नंबर का जो ऐप आपको दिखा रहा है Hidden Camera विदाउट आइकन, इस पर हमें क्लिक करना है। मेरे फ़ोन में ये ऑलरेडी इंस्टॉल है, इसलिए आपको ये ओपन दिखा रहा है। इसके अलावा मैं सेकंड थिंग आपको बता दूं कि यहाँ पे देखिए इसके पाँच सौ हज़ार थाउजेंड हैं, यानी कि पाँच मिलियन थाउजेंड्स हैं इसके। और सेकंड थिंग, इसका जो स्टार रेटिंग है वो है फोर पॉइंट फोर की, यानी कि पाँच में से फोर पॉइंट फोर की जो रेटिंग है वो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही अच्छी रेटिंग है इसकी, यानी ये बहुत ही अच्छा ऐप है और बहुत से लोगों ने इसको इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल भी किया है। तो हम इस ओपन को इसको ओपन कर लेते हैं सिंपली। ओपन करने के बाद में देखिए, मैंने इसको पहले से इंस्टॉल करके रखा हुआ है, इसलिए मुझसे पासवर्ड मांग रहा है। आपसे भी ये पासवर्ड मांगेगा, एक एक बार नहीं, आपसे पासवर्ड दो बार मांगेगा। जैसे मैंने इसका पासवर्ड रखा हुआ है वन टू थ्री फोर, तो आप भी इसी तरह से अपना कोई मनपसंद पासवर्ड रख सकते हैं और उसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद में सबसे पहले आपके पास में ये स्क्रीन आएगी। उसका सबसे पहले आपको ऊपर ये बता रहा है कि आपकी सर्विस है ये ऑफलाइन है, इसके लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है। नीचे लिखा हुआ है स्टार्ट रिकॉर्ड, तो अगर आप इस कि, किसी चीज़ को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से टैप करना है और फिर आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो ओपन हो जाएगी। उसके बाद में देखिए नीचे दिया गया है मोड, इसे मोड जो है इसको हमें डिफ़ॉल्ट ही रखना है। और जैसे यहाँ पे देखो कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला है टाइमर का, अगर हमें इसके लिए कोई टाइमर सेट करना है तो यहाँ से हम टाइमर सेट करके और जब वो टाइमर ऑन होगा तभी हम तभी ये जो ऐप है रिकॉर्ड करेगा वीडियो रिकॉर्डिंग। उसके बाद में सेकंड थिंग दिया गया है एप्लीकेशन। अगर हम किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे जो हमने हम इसमें सेट करेंगे, उस एप्लीकेशन को अगर हम ओपन करेंगे तो ही ये वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू करेगा। उसके बाद में तीसरा स्क्रीन स्क्रीन ऑन, अगर हमारी स्क्रीन ऑन रहेगी तभी ये रिकॉर्डिंग ऑन करेगा। लेकिन हम ये ऐप इसलिए यूज़ कर रहे हैं कि हमें ऑफलाइन रिकॉर्डिंग करनी है। अगर हमारा फ़ोन लॉक रहे, अगर हम कैमरा के एप्लीकेशन में ना रहें तो भी हमारा फ़ोन है वो वीडियो रिकॉर्डिंग करें, इसके लिए हम इस ऐप का यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद में नीचे दिया गया है मैसेज न्यू, अगर कोई नया मैसेज आएगा तो ही ये रिकॉर्ड करेगा। और उसके बाद में दिया गया है बॉटम न्यू, अगर ये आपकी जो मोबाइल की स्क्रीन है उसके बॉटम में एक न्यू आइकन बना देगा, उसके ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो ही ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेगा। तो हम इसको किसी को भी नहीं काम में लेते हुए जो इसका डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन है उस पर ही ओके कर देते हैं। उसके बाद में नीचे देखिए दिया हुआ है ड्यूरेशन मिनट्स में, इसको ओपन करते हैं। यहाँ पे कुछ टाइम दिया हुआ है तो इसको हमें अनलिमिटेड पे रखना है क्योंकि हमारी जो रिकॉर्डिंग है वो अनलिमिटेड होनी चाहिए। तो अनलिमिटेड पे ओके करके हम ओके कर देते हैं। उसके बाद में नीचे देखिए यहाँ पे जो हमने रिकॉर्डिंग्स की हैं उसकी लिस्ट आएगी, मैं आपको रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा ऑफलाइन जब हमारे फ़ोन की स्क्रीन ऑफ होगी। और यहाँ पे दिया हुआ है इस, इसकी सेटिंग्स, तो जो सेटिंग्स हैं वो आप थोड़ा ध्यान से देख लें। इसका जो रिजोल्यूशन है वो हमें एक हज़ार अस्सी पिक्सल पे रखना है और इसका जो ओरिएंटेशन है वो ऑटो पे रखना है, यानी पोर्ट्रेट और लैंडस्केप ये ऑटोमेटिक अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पे कैमरा का ऑप्शन दिया गया है, कैमरा इसको कौन सा यूज़ करना है, तो हमें बैक कैमरा यूज़ करना है क्योंकि Sting Operation जो होते हैं वो पीछे वाले कैमरे से ही होते हैं। उसके बाद है ऑटो फोकस, तो फोकस को हमें हमेशा बंद ही रखना है, इसको ऑन नहीं करना क्योंकि अगर हमारा कैमरा फोकस करेगा तो सामने वाले को पता चल सकता है कि इसका कैमरा ऑन है। उसके बाद में है फोल्डर का डिफ़ॉल्ट, तो इसको हम हमें Hidden Camera ही रखना है। इसका जो लोकेशन है वो आपके अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। यहाँ से देखिए ये थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसका जो नोटिफिकेशन है उसको हमें रिमूव करना है, इसको हमें अलाउ नोटिफिकेशन की परमिशन नहीं देनी है। इस तरह से आप इस पर टैप करेंगे तो ये अलाउ हो जाएगा, मगर इसको हमें बंद ही रखना है। इस चीज़ का ध्यान रखें क्योंकि अगर हम इसको ऑन कर देंगे तो यहाँ पे हमारा जो नोटिफिकेशन बार है यहाँ पे हमें ये इसकी नोटिफाई करेगा, मगर इसको हमें बंद ही रखना है। उसके बाद हम वापस बैक चलते हैं। तो वापस हम सेटिंग्स में चलते हैं और सेटिंग्स में चलने के बाद में हम देखते हैं कि उसकी आगे की सेटिंग देखते हैं। उसके बाद में देखिए हाइड ऐप का आइकन दिया गया है। यहाँ यहाँ पे एक नंबर ऑलरेडी सेट किया हुआ है hash one two three four five. इसको जब जब आप अपने आपका जो कीपैड है उस पर जाके इस नंबर को डायल करेंगे करके और अगर आप कॉल वाले बटन पर टैप टैप करेंगे तो ये जो कैमरा का ऑप्शन है ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। उसके बाद में दिया गया है हाइड हाइड वीडियोज़, तो इसको आपको ऑन रखना है। ये जो भी वीडियो रिकॉर्ड करेगा उसको ऑटोमेटिक ही हाइड कर देगा। और उसके बाद में है इनेबल पासवर्ड, तो हमें पासवर्ड इस पर रखना है ताकि इसको कोई भी ओपन ना कर सके। और नीचे दिया हुआ है चेंज पासवर्ड का ऑप्शन, तो इस तरह से आप इसके पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। अभी मैं आपको जल्दी से एक वीडियो है वो रिकॉर्ड करके दिखा देता हूँ और फ़ोन को लॉक करके दिखा देता हूँ कि वो वीडियो रिकॉर्ड करता है या नहीं करता। तो पहले मैं थोड़ा सा वीडियो जो है हमारे फ़ोन की जो रिकॉर्डिंग है, हमारे फ़ोन है जो उसका जो स्क्रीन है उसको ऑन करके और कुछ रिकॉर्डिंग रखता हूँ। उसके बाद में बाकी की जो रिकॉर्डिंग है मैं आपको कैमरा है उसको ऑफ करके भी दिखा दूँगा। तो आधी रिकॉर्डिंग हमारी हो चुकी है। अब मैं हमारे फ़ोन को लॉक कर देता हूँ। आपके सामने देखिए वीडियो है वो लॉक हो चुका है। अभी देखिए मैंने आपको कैमरा लॉक करके दिखा दिया। मैं यहाँ पे हम सिंपली इसका जो रिकॉर्डिंग है उसको स्टॉप कर देते हैं। देखिए मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि कैसे ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता है। तो इसके ऐप में हम दोबारा चलते हैं। सॉरी, इसका जो ऐप है इसमें हम चलते हैं दोबारा और यहाँ पे देखते हैं कि इसने स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया है कि नहीं किया। तो इसमें हम पासवर्ड डाल के एंटर हो जाते हैं और अभी देखते हैं यहाँ जो इसकी लिस्ट है, लिस्ट में आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक वीडियो इसने रिकॉर्ड किया है और वो हिडन कैमरे से किया है। तो इस तरह से अगर आपका आप अपने फ़ोन में खुद इस्तेमाल करके इसको यूज करके देख सकते हैं कि ये काम करता है या नहीं करता। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो जैसा कि मैंने आपको पहले बोला था, मुझे चार घंटे चार हज़ार घंटे का जो वॉच टाइम चाहिए वो आप ही दे सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.
दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए आप इस लोगो के आइकॉन को दबाकर भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।